हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार और स्वागत है आपका आपके favourite YouTube channel exam cracker में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सोल्व करेंगे REASONING के ऐसे क्वेश्चन जो एग्जामिनेशन में आते रहते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इस क्वेश्चन के साथ। जिस तरह से आठ को बारह लिखा गया है, उसी तरह से छः को क्या लिखा जाए। सबसे पहले हमें आठ और बारह में क्या रिलेशन है वो सोचना है और उसी तरह से वो रिलेशन हमें छः और क्वेश्चन मार्क में अप्लाई करना है। लेकिन जब अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन में हमारे पास आंसर बहुत ज़्यादा होते हैं, हमें वो आंसर चूज करना है जो चारों ऑप्शन में किसी एक ऑप्शन के पास होना चाहिए। तो आठ को बारह हम कैसे कैसे लिख सकते हैं? देखिए, आठ में हमने चार जमा कर दिए तो हमें बारह मिला। इसी तरह से अगर हम छः में चार जमा करें तो हमें दस मिलेगा, लेकिन ये दस हमारे किसी न किसी ऑप्शन में होना चाहिए, नहीं है। अब क्या करेंगे, ये रिजेक्ट कर देंगे। अब दूसरे तरीके से सोचेंगे, अगर हम आठ को दो से गुणा कर दें और फिर माइनस चार कर दें तब कितना आएगा, सोलह माइनस चार बारह। आठ जो हमारा गिवन नंबर है यहाँ पर, उसको हमने दो से गुणा की, फिर माइनस चार किया, हमें मिला बारह। तो इसी तरह से छः को भी हम दो से गुणा करेंगे, फिर माइनस चार करेंगे तो कितना आएगा, छः दूने बारह माइनस चार आठ। और देखिए ये हमारे ऑप्शन चार में मिल रहा है, तो यही हमारा आंसर आएगा, क्योंकि हमने एक जैसे तरीके से सोल्व किया है। हमने गिवन नंबर को दो से गुणा किया, फिर माइनस चार किया, यहाँ भी गिवन नंबर को दो से गुणा किया, फिर माइनस चार किया, तो हमारा ऑप्शन आठ सही जवाब है। देखिए इस क्वेश्चन का आंसर एक ऐसे भी हो सकता था, हमारे पास नंबर है आठ और आठ में हमने क्या ऐड किया, जो गिवन नंबर है उसका आधा, ऐसे, तो वो बन गया आठ जमा चार बारह। लेकिन यहाँ पर ये रूल अप्लाई नहीं होगा, हमने छः में छः का आधा ऐड किया तो ये बना छः जमा तीन बराबर है नौ, लेकिन हमें किसी भी ऑप्शन में नौ नहीं मिल रहा है, तो हमारा ये वाला ऑप्शन भी और ये वाला पहला मेथड भी और तीसरा मेथड भी रिजेक्ट है, इसलिए हम सेकंड मेथड के साथ जाएंगे क्योंकि इसमें हमें आठ आंसर मिल रहा है। हमारा अगला क्वेश्चन है, जिस तरह से फाइव को ट्वेंटी वन में लिखा गया है उसी तरह से सात को क्या लिखा जाए, तो पाँच से हमें इक्कीस कैसे मिलेगा। देखिए मैंने पहले भी कहा है, जब इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं उसमें बहुत सारे आंसर आते हैं। जैसे पाँच को हम चार से गुणा कर दें और एक जमा कर दें तो ये आ जाएगा इक्कीस। क्या इसी तरह से सात को चार से गुणा करके और एक ऐड करके जो आंसर मिलेगा वो हमारे ऑप्शन में होगा ट्वेंटी नाइन, किसी भी ऑप्शन में नहीं है, मतलब रिजेक्टेड हो गया ये वाला मेथड।
अब देखिए दूसरा मेथड ऐसे भी हो सकता है, जो यहाँ पर नंबर है पाँच, उसका हम SQUARE कर दें और फिर माइनस चार कर दें, तो देखिए पच्चीस माइनस चार हमें मिलेगा इक्कीस। क्या यही मेथड यहाँ पर जो आंसर देगा वो हमारे किसी ऑप्शन में होगा? तो ये आएगा फोर्टी नाइन माइनस फोर और ये मिलेगा हमें फोर्टी फाइव। देखिए फोर्टी फाइव भी किसी ऑप्शन में नहीं है, तो ये भी रिजेक्टेड हो गया। लेकिन हमें तो ट्वेंटी वन चाहिए, ट्वेंटी वन मिल रहा है, लेकिन उसी मेथड से सात से जो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू मिल रही है वो किसी भी ऑप्शन में नहीं मिल रही है। तो अगर हम इस तरह के बजाय ऐसे करें, जो हमें नंबर दिया गया है उसको हम उससे एक कम नंबर से मल्टीप्लाई करें, एक का मतलब पाँच माइनस एक, और उसमें फिर जो आंसर आएगा एक जमा कर दे तो क्या मिलेगा हमें, पाँच गुणा चार जमा एक, पाँच गुणा चार बीस जमा एक इक्कीस आएगा। इसी तरह से हम सात को सात माइनस एक नंबर से मल्टीप्लाई करें और एक जमा कर दें तो सात गुणा छः जमा एक ये मिल जाएगा हमें फोर्टी थ्री। और देखिए फोर्टी थ्री हमारे ऑप्शन एक में आंसर मिल रहा है, तो यही हमारा आंसर होगा। करेक्ट ऑप्शन हमारा फोर्टी थ्री ही होगा। हमारा अगला क्वेश्चन है find correct number in place of question mark. जिस तरह से 83 को 25 लिखा गया है, 29 को क्या लिखा जाए? तो 83 से 25 कैसे लिखा जाता है? देखिए हम अलग अलग से डिजिट्स, पहले आठ और तीन, इन दोनों का डिफरेंस देखेंगे, वो आएगा पाँच। अब उसका SQUARE कर दें तो, तो SQUARE कर दें तो हमें मिलेगा 25। इसी तरह से two and nine, two and nine, इसका SQUARE करें तो ये माइनस सेवन आएगा और माइनस सेवन का SQUARE करें तो फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन हमारे ऑप्शन थर्ड में है। देखिए यहाँ पर हम ऐसे भी देख सकते हैं, इन दोनों में से जो बड़ा है वो पहले लिख लेंगे, एट माइनस थ्री फाइव आया, फाइव SQUARE मिला। इन दोनों में से जो बड़ा है नाइन माइनस टू सेवन आया और सेवन का SQUARE हमें मिला फोर्टी नाइन, और वही हमारा ऑप्शन है। तो इसके इस टाइप के क्वेश्चन को हम कैसे देखेंगे, इन दोनों डिजिट्स में माइनस कर लेते हैं और फिर SQUARE कर लेते हैं। यहाँ पर भी वैसे ही है, हमें सिर्फ चार ऑप्शन में से कोई एक आंसर इसी मेथड से चाहिए जो दोनों जगह अप्लाई हो सके। अगले क्वेश्चन में लिखा है जिस तरह से 169 को 4 लिखा गया है उसी तरह से 441 को क्या लिखा जाएगा। देखिए जब किसी बड़े नंबर को किसी छोटे नंबर में कन्वर्ट किया गया है, इसका मतलब है डिजिट्स को हमने इंडिविजुअल कंसीडर किया है।
और जब हम इंडिविजुअल डिजिट को कंसीडर करते हैं या तो उनको ऐड कर लेते हैं या मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो जब हम इसको ऐड करेंगे one plus six plus nine तो इसका क्या आंसर आएगा? सिक्सटीन। अब सिक्सटीन से हमें फोर चाहिए तो सिक्सटीन से फोर कैसे मिलेगा? जब हम इसका रूट ले लेंगे। यहाँ पर दूसरे नंबर में देखते हैं फोर फोर्टी वन, इसमें डिजिट है फोर फोर वन। जब इन तीनों को ऐड किया तो हमें मिला नाइन और नाइन का स्क्वायर रूट लिया तो वो हमें मिला थ्री। अब ये हमारे ऑप्शन नंबर एक में है तो यही सही जवाब है। हमारा अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर लिखा है 22 को 484 लिखा गया है, उसी तरह से 19 को क्या लिखा जाए? 438, 169 या 483 या 163। देखिए 22, 22 से 484 कैसे बनता है? जब हम इसका SQUARE करें, लेकिन 19 का SQUARE करेंगे तो वो आएगा 361। हमारे किसी भी ऑप्शन में 361 नहीं है, तो ये आंसर कैसे आया होगा? देखिए यहाँ पर ये बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है, हम इसको किसी दूसरे तरीके से सोचेंगे और आंसर फाइंड आउट करेंगे। हमें कोई ऐसा तरीका निकालना है जहां पर 22 को 484 ही लिखा जाए और 19 को इन चार ऑप्शन में से कोई एक। देखिए अगर ध्यान से देखेंगे तो 22 का SQUARE 484 होता है। अब इसके डिजिट्स को हम रिवर्स कर देंगे, जो पहले नंबर पे है वो लास्ट पे ले जाएंगे, जो लास्ट पे है वो पहले पे, और इस केस में ये ऐसे ही रहेगा। लेकिन जब 19 का SQUARE करेंगे तो 361। अब जो सबसे लास्ट में है उसको सबसे पहले, जो सेकंड लास्ट में है उसको दूसरे नंबर पे, और जो सबसे पहले है उसको सबसे लास्ट में। अब हमारा ऑप्शन नंबर चार इसी से ही आंसर मिल रहा है 163। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो जिसमें हमने REASONING के कुछ क्वेश्चन सोल्व किए। मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे लगे होंगे और समझ भी आ गए होंगे। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें इसी तरह की मैथ्स, जीके और REASONING के ऊपर वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको आप लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनको भी बेनिफिट मिल सके। Thanks for watching.